पत्रस की पहली पत्री तीसरा अध्याए। हे पत्नियों, तुम भी अपने पत्नी के आधिन रहो। इसलिए कि यदि इन में से कोई ऐसे हों जो वचन को न मानते हों, तो भी तुम्हारे भैसहित पवित्र चालचलन को देखकर बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चालचल बरन तुम्हरा छिपा हुआ और गुप्त मनुशत्व नम्रता और मन की दींता की अविनाशी सजावट से सुसज्जित रहे क्योंकि परमेश्वर की द्रश्टी में इसका मूल्य बड़ा है। और किसी प्रकार के भैसे भैभीत न हो तो उसकी बेटियां ठहरोगी। वैसे ही हे पतियों तुम भी बुद्धिमानी से पत्नियों के साथ जीवन निर्वा करो और स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो। यह समझ कर कि हम दोनों जीवन के बरदान के वारिस हैं जिससे तुम्हारी प्रार्थनाएं रुख न जाएं। निदान सब के सब एक मन और कृपा में और भाई चारे की प्रीती रखने वाले और करुणा में और नम्र बनो। बुराई के बदले बुराई मत करो और न गाली के बदले गाली दो पर इसके विप्रीत आशीश ही द क्योंकि तुम आशीश के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है वह अपनी जीब को बुराई से और अपने होटों को चल की बातें करने से रोके रहे वह बुराई का साथ छोड़े और भला ही करें वह मेल मिलाप को ढूने और उसके यत्न में रहे क्योंकि प्रभु की आँखें धर्मियों पर लगी रहती हैं और उसके कान उनकी बिंती की ओर लगे रहते हैं परन्तु प्रभु बुराई करने वालों के विमुख रहता है और यदि तुम भलाई करने में उत्तेज प्रभु रहो तो तुम्हारी बुराई करने वाला फिर कौन है और यदि तुम धर्म के कारण दुख भी उठाओ तो धन्य हो पर उनके डराने से मत डरो और न घबराओ पर मसी को प्रभु जान कर अपने अपने मन में पवित्र समझो और जो कोई तुमसे तुम्हारी आश विषय में तुम्हारी बदनामी होती है उनके विषय में वे जो तुम्हारे मसीए अच्छे चालचलन का अपमान करते हैं लज्जित हो क्योंकि यदि परमेश्वर की यही इच्छा हो कि तुम भलाई करने के कारण दुख उठाओ तो यह बुराई करने के कारण दुख वह शरीर के भाव से तो घात किया गया पर आत्मा के भाव से जिलाया गया। जी उठने के द्वारा अब तुम्हें बचाता है। उस से शरीर के मैल को दूर करने का अर्थ नहीं है। परंतु शुद्ध विवेक से परमेश्वर के वश में हो जाने का अर्थ है। वह स्वर्ग पर जाकर परमेश्वर के दहिनी ओर बैठ गया और स्वर्ग दूद और अधीन किये गए हैं